नमस्कार कक्षा 10 एक्ससाइस 2.3 पहला कोशन है कि इसको PX को GX से भाग करके और हमें भागफल और शेशफल ग्याद करने हैं सबसे पहले हैं तो हमें इसमें ये देखना है कि PX क्या PX और GX दोनों में X की घाते ही जो हैं अब रोही क्रम में हैं X की पावर 4, X की पावर 1, X की पावर 0 ये ओके है लेकिन यहाँ देखो बिना X वाली रकम बाद में लेकिन X वाली रकम बिना X वाली रकम पहले है और X वाली रकम बाद में तो इसे हमें ठीक करके लिखेंगे ये माइनस X स्क्यार पहले आएगा और ये प्लस 2 है ये बाद में आएगा तो GX हमारे पास अब ये बन गया और इसी को हम यूज करेंगे अब हमें करनी है भाग ये है X की पावर 4 माइनस 5X प्लस 6 और GX है माइनस X स्केर प्लस 2 तो rough work हम बनाएंगे जैसे हम पहले करते आया सबसे पहला step क्या है पहले पद को पहले पद से भाग ये है X की पावर 4 बटा माइनस X की पावर 2 तो 2X से या 2X कट जाएंगे 2 बच जाएंगे और माइनस इंटू प्लस हो जाएगा माइनस तो ये बन गया माइनस X की पावर 2 यही minus x की power 2 हम यहां लिखे देंगे अब क्या होगा इसको हम पहले इस से गुना करेंगे फिर इस से गुना करेंगे minus into minus plus x की power 2 को x की power 2 से गुना करेंगे तो 2 और 2 हो गया 4 उसके बाद देखो अब minus x square इस से गुना होगा plus into minus minus 2 गुना x square होगा 2x square लेकिन यह है x वाली रकम यह भी बिना x वाली रकम तो x square वाली इसमें कोई रकम नहीं है तो यह जो minus 2x square आया इसको मैं यहां लिखतूँँगा ठीक है? और अब यह इस परकार से निशान इसके साथ कोई निशान नहीं है यानि प्लस का निशान है अब क्या काम है? सबसे पहला step क्या है? sign change करना minus यह minus है तो यह हो जाएगा प्लस अब मेरे पास जो बच के आया यह x की power 4 और minus x की power 4 आपस में कट गया इन तीनों में से देखे तो यह x है यह 6 है यह x square है सबसे बड़ा है यह plus 2x square है इसे मैं यहां लिख दूँगा आगे है minus 5x और आगे से उतारा plus 6 अब फिर से वही step है कि पहला पद है 2x square इसको भाग कर दो पहले पद से minus x square x square से x square कर गया 2 को minus 1 से भाग करेंगे तो उत्तर आएगा minus 2 यह minus 2 हम यहां पर लिख देंगे यहां लिखने से इसको गुना करो minus 2 को minus x square से गुना करेंगे तो यह बन जाएगा 2x square minus into minus plus हो गया ठीक है और plus 2 को जब minus 2 से गुना करेंगे तो आजएगा minus 4 ठीक है अब यह निशान डाल दिया अगला काम क्या है sign change करना यह हो गया plus और यह हो गया minus अब 2x square से minus 2x square कर गया यहां से उतारा minus 5x plus into plus plus 6 चार 10 हासल आया plus का अब यहां देखो यह है 5x यहां है x square यह x की घात इस x square की घात से छोटी हो चुकी है तो यह भाग आगे हल नहीं हो सकती अब हम यदी देखें तो हमारे पास भागफल और शेशवल जब भाग हमारी खतम हो गई तो हमें भागफल और शेशवल प्राप्त हो गए भागफल आ गया यह उपर वाला minus x square minus 2 और शेशवल आ गया यह नीचे वाला minus 5x plus 10 यही हमारा उत्तर है दन्यवाद